सो हेलो हाय नमस्ते आदाब फ्रेंड्स, मैं हूँ लुब्धक और Lubdhak Workshop में आपका स्वागत है। तो नॉर्मली मैं टीवी रिपेयरिंग का वीडियो मैं बनाता नहीं हूँ, पर आज मैं इस वाले टीवी को रिपेयर करके दिखाने वाला हूँ। ये पड़ोसी का टीवी है, इसीलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। इस टीवी ये टीवी मैं पहले दिखा दे रहा हूँ, ये है अकाई कंपनी का टीवी है, ठीक है। और इसमें ये जो सामने वाला सारे बटन जो है वो ख़राब है और साथ ही साथ इसका कोई रिमोट भी नहीं है, ठीक है। तो इसको भी हमें चेंज करना होगा। ये है डिश का मतलब केबल ऑपरेटर का रिमोट है। <clears throat> और यहाँ पे यहाँ पे और एक फॉल्ट है, यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे के साइड जो है यहाँ पे पिक्चर जो है छोटा हो चुका है। और यहाँ पे देखिए मैं मेनू दबाता हूँ अभी, तो तो यहाँ पे आप देख सकते हो दो कलर आपस में ओवरलैप कर रहा है, यानी कि ब्लू और ग्रीन जो है वो ओवरलैप कर रहा है, ठीक है। तो एक चीज़ है इसमें ए बी फॉल्ट है। तो नॉर्मली ये जो फॉल्ट है ये होता है yoke coil का प्रॉब्लम में होता है। इसको कहा जाता है हॉरिजॉन्टल फॉल्ट कहा जाता है। अभी देखेंगे इसको खोल के कि yoke coil में फॉल्ट है या दूसरा कहीं पर फॉल्ट है, पूरा मैं दिखाऊंगा वीडियो। इसको मैं जो टीवी है इसको मैं वर्कशॉप लेके जाऊंगा, उसके बाद मैं खोल के पूरा डिटेल्स में बताऊंगा क्या इसमें क्या क्या चीज़ फॉल्ट है, ठीक है। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलिए। ओके, तो यहाँ पे मैं टीवी को खोल लिया हूँ, इसका बैक कवर जो है मैं उतार लिया हूँ। तो यहाँ पे मैं एक रूम के अंदर आ गया हूँ क्योंकि इसके सामने एक आईना है, आईना के सामने ही मैं रखा हूँ। ये जो चीज़ आप देख रहे हो ये है yoke coil, ठीक है। तो yoke coil को टेस्ट करने का मैं तरीका दिखाऊंगा। यहाँ पे दो कॉयल होता है, एक होता है वर्टिकल, एक होता है हॉरिजॉन्टल। तो यहाँ पे मैं एक मल्टीमीटर ले लिया हूँ। मल्टीमीटर को आपको कंटिन्यूटी मोड में रखना है। तो इसको मैं सेट कर लेता हूँ, थोड़ा जगह थोड़ा सा कम है यहाँ पे। ओके, तो अभी देखिए मैं ये जो ऊपर वाला, ये जो नीचे वाला एक है दो पॉइंट, अच्छी तरीके से मैं दिखा देता हूँ।
यहाँ पे देखिए ये जो नीचे वाला दो पॉइंट है ये है हॉरिजॉन्टल का जो अंदर की साइड होता है, ठीक है। और ऊपर वाला ये जो दो पॉइंट है ये है वर्टिकल, ठीक है। ये ऊपर वाला ये और ये वाला जो है नीचे, तो ये दो, ठीक है। तो ये बाहर से आपको दिखेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो दो कॉयल है, यहाँ पे है आपका ब्लैक और वाइट, ये जो है वर्टिकल में, और ये ब्लू और रेड ये है मतलब हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल में। तो यहाँ पे पहले मैं वर्टिकल में मेजर कर लूँगा। यहाँ पे दो पॉइंट में मैं टच किया तो यहाँ पे आप रीडिंग देखिए, तो यहाँ पे जो रीडिंग आएगा तो यहाँ पे आया है सत्रह, ठीक है, सोलह सत्रह, यानी कि सोलह सोलह ही आ रहा है, ठीक है, सोलह, ठीक है, मतलब सोलह सत्रह ऐसा आ रहा है, ठीक है, क्योंकि ये सर्किट के साथ कनेक्टेड है। यहाँ पे हॉरिजॉन्टल में मैं कनेक्ट किया हूँ, यहाँ पे भी सत्रह आ रहा है, ठीक है। ये हॉरिजॉन्टल में मैं मेजर किया यहाँ पे, तो हॉरिजॉन्टल में हमेशा आपका रीडिंग जो है वो कम आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे सेम आ रहा है, यानी कि इसमें फॉल्ट है। इस टीवी में ये जो अब ये जो सर्किट आप देख रहे हो ये वाला, ठीक है, ये पीसीबी, तो ये है आपका जो सामने वाला जो होता है टीवी का, यहाँ पे जो मेनू बटन, वॉल्यूम बटन, ये सब, तो यहाँ पे सिक्स बटन है और सारे बटन यहाँ पे ख़राब है, ठीक है। तो इसको भी चेंज करना है क्योंकि ये जो टीवी है इसका रिमोट नहीं है, इसीलिए। तो अभी मैं जो योक है उसको निकालने के लिए, इसको कहते हैं बेस बोर्ड, ठीक है, इसको निकालना है। तो इसको धीरे धीरे से आपको निकालना होगा। और एक चीज़ मैं बता दूँ, अगर इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर आपको नॉलेज नहीं है तो इस तरह के काम में आप हाथ ना दो तो ही बेहतर है। यहाँ पे मैं धीरे धीरे से इसको निकाल लूँगा, थोड़ा टाइम यहाँ पे लग सकता है आपको, क्योंकि ज़्यादा जोर लगाओगे तो ये टूट सकता है और पूरा पिक्चर ट्यूब आपका ख़राब हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं निकाल लिया हूँ, ये हो गया, ठीक है। ये है बेस बोर्ड आपका। तो अभी आपको ये जो है ये रिंग मैग्नेट बल कहा जाता है इसको, और ये है Yoke coil, ठीक है। अभी इसको भी निकालना है, यहाँ पे एक एक करके स्क्रू दिया गया है, तो इस स्क्रू ड्राइवर से आपको इसको थोड़ा थोड़ा करके ढील देना है, ठीक है, ऐसा, ठीक है, यहाँ पे और थोड़ा ढील देना है। और अभी आपको क्या करना है, इसको घुमा के निकलना होगा, ठीक है, ऐसे मतलब खींचो, खींचना नहीं है, ऐसे घुमा घुमा के निकलना होगा, ठीक है। यहाँ पे अगर टाइट हो, बहुत ज़्यादा टाइट हो, तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, ये वाला जो स्क्रू के ये वाला जो पॉइंट है, ठीक है, यहाँ पे आप केरोसिन ऑयल या पेट्रोल दे सकते हो, ठीक है। इससे क्या होगा, ये इसके नीचे जो आ, मतलब कि इसके नीचे कपड़े का एक आपका टेप मिलता है, लगाया जाता है, वो आ, मतलब वो भी गीला हो जाएगा तो निकल जाएगा आसानी से। यहाँ पे निकल चुका है, ठीक है। यहाँ पे ये है अपना जो कॉयल है, yoke coil, अंदर कल अंदर वाला ये दो कॉयल होता है हॉरिजॉन्टल का, ठीक है, जो कि ख़राब है यहाँ पे, और बाहर वाला ये दो होता है वर्टिकल, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसका जो कनेक्टर है यहाँ पे, ये जो वायर है इसको मैं निकाल लिया हूँ। यहाँ पे रेड वाला वायर और ये ब्लू वाला वायर, ये है इसका हॉरिजॉन्टल, और ये वाइट और ब्लैक जो है ये है इसका वर्टिकल। कभी कभार आपको किसी किसी टीवी में मिलेगा, वाइट के जगह येलो मिल सकता है और ब्लैक के जगह ग्रीन मिल सकता है, ठीक है। कलर कॉम्बिनेशन जो है वो। और इसके बारे में मैं इसको खोल के पूरा इसका कनेक्शन वगैरह मैं इसका डायग्राम मैं दिखा देने वाला हूँ कुछ ही देर में। अभी एक चीज़ मैं बता दूँ, जब आपका मानो आपका जो टीवी है उसका आपका yoke coil सही है, ठीक है, तो किस प्रॉब्लम के लिए ये होगा। देखिए ये जो सेक्शन है सर्किट में, इसको कहा जाता है हॉरिजॉन्टल सेक्शन, ठीक है। ये वाला जो ट्रांजिस्टर है एक, ठीक है, ये है हॉरिजॉन्टल ट्रांजिस्टर या आउटपुट ट्रांजिस्टर भी कहा जाता है इसको, ठीक है। तो इसमें फॉल्ट आता है कभी कभार, ज़्यादातर इसमें ही फॉल्ट देखा जाता है। मैं मेरे पास जितना भी आया है मैं कह रहा हूँ, ठीक है, तो इसमें ही ज़्यादातर फॉल्ट आता है। लेकिन नॉर्मल सिर्फ ट्रांजिस्टर तो ख़राब नहीं होगा, कुछ ना कुछ और भी चीज़ ख़राब होता है, इसीलिए इसमें फॉल्ट आता है। तो ये जो सिस्ट ये जो पोर्शन है यहाँ पे आ, कुछ कैपेसिटर आप देखने को मिलेगा आपको, ये पीएफ कैपेसिटर जो है, और ये कुछ छोटे मोटे रेजिस्टेंट है, इसमें फॉल्ट आता है, ठीक है। कभी कभार क्या होता है, ट्रांजिस्टर आपका सही होता है लेकिन ये पीएफ ख़राब हो जाता है, उसीलिए प्रॉब्लम आता है। कभी कभार सिर्फ आपका ये जो रेजिस्टेंट है, छोटे छोटे रेजिस्टेंट कुछ डायोड्स है यहाँ पे आप देख सकते हो, इसमें फॉल्ट आते हैं, तो उसके लिए भी आपका Horizontal Fault देखा जाता है, ठीक है। तो पूरा आपको सर्किट में छानने का कोई ज़रूरत नहीं है, मतलब नहीं तो आपका क्या होगा, दिमाग ख़राब हो जाएगा। तो इसीलिए आपको सिर्फ Horizontal Fault में ही पोर्शन में आपको सेट मतलब चेक करना है, तब आपको मतलब जल्दी जल्दी आपको प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। एक चीज़ हो गया, ठीक है। तो ये है अपना योक। मैं अभी योक को मतलब कि दिखा दूंगा, इसका जो डायग्राम वगैरह है मैं ड्रॉ करके भी दिखाऊंगा। यहाँ पे देखिए इसमें चार जो कनेक्शन है, ये वाला जो ब्लैक का और एक वाइट का, ये नॉर्मली कभी कभार आपको ब्लैक के जगह पे ग्रीन मिलेगा और वाइट के जगह पे येलो मिलेगा, ठीक है। ये होता है आपका वर्टिकल कनेक्शन, ठीक है।
और ये नीचे वाला जो आप देख रहे हो ये रेड और ब्लू, ये नॉर्मली रेड और ब्लू ही दिया जाता है, मैं जितना बार देखा हूँ उतना बार, ठीक है। यहाँ पे वर्टिकल जो होता है ये नॉर्मली ये जो आप देख सकते हो ये एक, ये एक, ठीक है, ये दो कॉयल यहाँ पे मिलता है। ये पहला वाला जो पॉइंट है यहाँ से लेके ये आपका एक कॉयल हो गया, होके एक पॉइंट यहाँ से आके मिडिल वाला पॉइंट में यहाँ से आया है, ठीक है, ये हो गया। और यहाँ से ये जो आप देख सकते हो एक वायर गया है, यहाँ पे नीचे वाला कॉयल होके ये नीचे वाला कॉयल होके दूसरा टर्मिनल यहाँ पे आया है, यानी कि सीरीज में हुआ है, ठीक है। और जो ये हो गया वर्टिकल, और ये वाला है हॉरिजॉन्टल। तो हॉरिजॉन्टल को मैं ड्रॉ करके दिखाऊंगा क्योंकि नहीं तो प्रॉब्लम आएगा। तो यहाँ पे मैं पेन और एक पेपर ले लिया हूँ। ये है तीन पॉइंट मैं लिया हूँ, ये है वर्टिकल का पॉइंट। तो यहाँ पे वर्टिकल को मैं पहले ही बता दिया हूँ, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, ठीक है, ये वर्टिकल, ठीक है। तो यहाँ पे वर्टिकल क्या है, अपना सीरीज कनेक्शन है, ठीक है। ये एक कॉयल और ये दूसरा कॉयल, ये सीरीज कनेक्शन हो गया। तो पहला वाला जो पॉइंट है, तो पहला वाला पॉइंट आके मिडिल में आया है और उसके बाद एंड वाला ए पॉइंट में, ठीक है। तो यहाँ पे मैं और एक चीज़ मैं दिखा दूँ, ये जो दो पॉइंट है, ये पहला वाला ए होता है आपका नेगेटिव, ठीक है, और लास्ट वाला जो थर्ड नंबर पॉइंट ये पॉजिटिव कनेक्शन होता है, ठीक है। और ये नीचे वाला है हॉरिजॉन्टल। तो हॉरिजॉन्टल में यहाँ पे अंदर में यहाँ पे आप देख सकते हो दो कॉयल है यहाँ पे, ठीक है, एक नीचे एक ऊपर। तो यहाँ पे एक आपको मतलब कि दो पॉइंट मैं ले लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। पहले ही ये है नेगेटिव और ये पॉजिटिव, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल में लिख लेता हूँ यहाँ पे, ओके। तो अभी मैं दिखाता हूँ यहाँ पे, देखिए ये ऊपर वाला एक कॉयल, तो वो कॉयल यहाँ पे एक होल है, ठीक है, ऊपर यहाँ पे, ठीक है। ये होल से दो टर्मिनल आया है, यहाँ पे एक टर्मिनल आके यहाँ पे और दूसरा टर्मिनल यहाँ से आके यहाँ पे, ठीक है। ये हो गया एक कॉयल, ठीक है, ये हो गया। अच्छा, नेक्स्ट जो नीचे वाला जो कॉयल है वो आया है, ये जो नीचे वाला जो होल है यहाँ पे, यहाँ से एक टर्मिनल आया है, ये यहाँ से ए साइड और दूसरा जो टर्मिनल इस साइड से आके यहाँ पे, ठीक है। ये दो दो नंबर जो कॉयल है वो, ठीक है, यहाँ से आके यहाँ पे। तो ये दो कॉयल यानी कि पैरेलल हुआ आपका हॉरिजॉन्टल। तो पैरेलल होने में क्या होता है कि ओम्स कम होता है। ये मैं एक स्क्रीन ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है। देखिए जब yoke coil नहीं होगा तब क्या होता है, कैथोड रे स्क्रीन के ऊपर आता है एक पॉइंट के रूप में, ठीक है। यहाँ पे वर्टिकल क्या काम करता है, देखिए वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल का काम देखिए मैं बता देता हूँ, ठीक है। वर्टिकल क्या काम करते हैं, ऊपर खींचता है उस पॉइंट को, ठीक है, ऊपर की तरफ खींचता है, और हॉरिजॉन्टल साइड बाय साइड यहाँ से खींचता है, खींच के एक इमेज क्रिएट करता है, ठीक है। वही हम देख पाते हैं एक वीडियो या इमेज के तरफ से, ठीक है। यहाँ पे क्या है, वर्टिकल सही है, हॉरिजॉन्टल में एक वाला कॉयल हो सकते हैं ख़राब है, तो मैं यहाँ पे खोल के दिखा देता हूँ इसमें कौन सा वाला कॉयल ख़राब है या क्या हुआ है, ठीक है। तो अभी इसको मैं मतलब डिसोल्डर कर डिसोल्डर करके करने वाला हूँ यहाँ पे आ, करके मैं दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये देख सकते हो आप वर्टिकल जो कनेक्शन है वो सही है, मतलब कनेक्टेड है। मैं हॉरिजॉन्टल दो पॉइंट में डिसोल्ड कर लिया हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पे दो, ये दो टर्मिनल ऊपर से आया है और ये दो टर्मिनल नीचे से आया है, आप देख सकते हो क्लियरली, ठीक है। इस प्रकार से कोई नहीं दिखाएगा, ठीक है। ये जो अभी मैं दोनों कॉयल को मेजर करके आपको दिखाऊंगा मल्टीमीटर के थ्रू, ठीक है। एक है ऊपर वाला और एक है नीचे वाला कॉयल, ठीक है। अभी दिखा देता हूँ मैं कौन सा वाला कॉयल आपका ख़राब है। देखिए मैं मल्टीमीटर ले लिया हूँ, कंटिन्यूटी में रखा हूँ, ठीक है। अभी एक कॉयल में मैं पकड़ूंगा, चलो इसमें ही पकड़ लेता हूँ ऊपर वाला। तो यहाँ पे देखिए, हाथ को मैं थोड़ा सा साइड कर लूँगा अभी। यहाँ पे देखिए ये आया है सत्रह, ठीक है, सत्रह आया है, ठीक है। हाँ, मतलब वही वही सोलह सत्रह आ रहा आ रहा है, ठीक है। तो अभी ये दूसरा जो कॉयल है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कोई भी रीडिंग नहीं आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, कोई भी रीडिंग नहीं आ रहा है। तो मैं थोड़ा सा आ, कोई ब्लेड से आ, मैं अभी इसमें थोड़ा सा घिस लेने वाला हूँ, ठीक है, ताकि और भी अच्छी तरीके से यहाँ पे अगर प्रॉब्लम हो तो वो हट जाए, ठीक है। तो अभी फिर से मैं टेस्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे कोई भी मतलब रीडिंग नहीं आ रहा है, यानी कि ये वाला जो कॉयल है वो ख़राब हो चुका है। अभी इसको रिपेयर किया जा सकता है अगर सामने मिल जाए तो। मैं यहाँ पे कोशिश करूँगा, अगर मिल जाए तो मैं रिपेयर करूँगा और वो वाला वीडियो भी आ जाएगा इसी वीडियो के अंदर, ठीक है। लेकिन अगर ना मिले तो फिर वो वाला वीडियो नहीं आएगा। ये एल्युमिनियम वायर है तो थोड़ा प्रॉब्लम आ सकता है, ठीक है। कॉपर होता तो इसका रिपेयर हो जाता, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे मैं नया वाला एक ले लिया हूँ, इसको ही मैं लगाने वाला हूँ और पुराना वाला मैं बाद में रिपेयर करने का कोशिश करूँगा। ये है अपना जो पुराना वाला है, ठीक है। इससे जो जो कनेक्शन जहाँ जहाँ से था वो ही मैं यहाँ पे खोल लिया हूँ। उसी तरह से आपको कनेक्शन करना है। एक चीज़ मैं बता दूँ, ठीक है, उल्टा अगर आप कनेक्शन करोगे तो या तो आपका पिक्चर उल्टा हो सकता है, ठीक है, लिखावट उल्टा हो सकता है स्क्रीन में, और हॉरिजॉन्टल के जगह वर्टिकल लगाओगे तो फिर आपका योक ही ख़राब हो सकता है। ये चीज़ समझ लीजिए, ठीक है। तो इसीलिए आप चाहो तो इमेज खींच के रख सकते हो एक, ताकि ये कनेक्शन में कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये एल्युमिनियम का कॉयल है, इसीलिए आपको क्या करना है, ये एक जुगाड़ है, आपको क्या करना है, एक कॉपर वायर लेना है, ठीक है। ऐसे उसका ये जो कवर है इसको हटाना है और ये जो कॉपर वायर है इसको टर्मिनल में आपको लपेटना है ऐसे, ठीक है। अच्छी तरीके से लपेट के उसके ऊपर सोल्डरिंग करना है। यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा टुकड़ा यहाँ पे कॉपर वायर का ले लिया हूँ। अच्छी तरीके से आपको लपेटना है, ठीक है। यानी कि जो एल्युमिनियम वायर है उसके ऊपर भी आपको लपेटना है, ये चीज़ ध्यान में रखिए, क्योंकि नहीं तो क्या होता है, अच्छी तरीके से अगर आप नहीं कनेक्ट करोगे तो वहाँ पे सल्फर गिरता है, ठीक है। अभी इसके ऊपर आपको अच्छी तरीके से सोल्डर करना है। सोल्डर करने के बाद जाके आपको ये वायर उससे उसके साथ कनेक्ट करना है, ठीक है। कनेक्ट कर लेता हूँ मैं, उसके बाद दिखाता हूँ। देखिए ये जो है अभी पिक्चर ट्यूब के पीछे मैं आ गया हूँ। अभी यहाँ पे अच्छी तरीके से आपको कोई सूखा हुआ कपड़ा लेना है, उससे यहाँ पे साफ करना है, ठीक है। अच्छी तरीके से साफ कर लीजिए। और यहाँ पे ये जो कव, ये जो पेपर टेप है इसको हटाना नहीं है, ठीक है। किसी किसी में बहुत लोग क्या करते हैं कि जो कॉटन टेप है उसको लगाते हैं, तो यहाँ पे मेरे पास अभी कॉटन टेप नहीं है, इसीलिए मैं नहीं लगा रहा हूँ, इसके ऊपर ही मैं लगाने वाला हूँ, ठीक है। इसीलिए मैं इसको हटाया नहीं हूँ। आप भी ना हटा के अगर आप ट्राई करोगे तो अच्छा है, आपका ही थोड़ा सा मतलब कि पैसा बच जाएगा। यहाँ पे अभी मैं योक को लगाने वाला हूँ, ठीक है। देखिए इस तरह से आपको लगाना है, अच्छी तरीके से धीरे धीरे से लगाइएगा ताकि आपका पिक्चर ट्यूब में कोई फॉल्ट ना आए, ठीक है। नहीं तो कस्टमर का ही प्रॉब्लम है, आपका भी प्रॉब्लम है।
यहाँ पे अभी मैं क्या किया हूँ, पहले तो बेसबोर्ड सिर्फ लगाया हूँ, अभी उसके बाद चेक टेस्ट करने के बाद ये जो रिंग मैग्नेट है इसको मैं लगाने वाला हूँ। अभी आ, क्या करना है आपको, रिंग मैग्नेट मैं बाद में लगाऊंगा, पहले मैं बेसबोर्ड को लगा लिया हूँ। अभी पिक्चर को मैं दिखाऊंगा कैसे है। अभी सबसे पहले आपको क्या करना है, जो Yoke coil है इसको ऐसे आपको प्लास्टिक के ऊपर हाथ रख के ऐसे घुमा के आपको स्क्रीन को टेस्ट करना है पिक्चर आया है या नहीं, ठीक है। यहाँ पे मैं पिक्चर को आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो पिक्चर अभी मोबाइल में उतना खास आपको दिखाई नहीं देगा, लेकिन खाली आंखों से मुझे दिखाई दे रहा है कि रेड और ग्रीन जो कलर है वो ओवरलैप कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो इसको सही करने का जो टेक्निक है वो है रिंग मैग्नेट को लगाना। यहाँ पे आ, मैं मेनू बटन और वॉल्यूम बटन सबको मैं टेस्ट करके आ, मतलब चेक कर चेक कर लूँगा यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो सारे बटन अच्छी तरीके से काम भी कर रहा है। और मैं थोड़ा थोड़ा करके वीडियो को मतलब काट काट के भी दिखा रहा हूँ, क्योंकि नहीं तो कॉपीराइट यहाँ पे आ सकता है, इसीलिए। और साउंड भी मैं कम कर दिया हूँ। यहाँ पे मैं जो रिंग मैग्नेट है उसको मैं लगा लिया हूँ। रिंग मैग्नेट को लगाने के बाद अभी आप पिक्चर देख सकते हो, अभी मैं दिखाऊंगा पिक्चर आपको। तो यहाँ पे पिक्चर जो है वो सही हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो पिक्चर सही हो चुका है। मैं थोड़ा दूर से जूम करके दिखा रहा हूँ इसीलिए, और साथ ही साथ यहाँ पे मैं काट काट के वीडियो दिखाऊंगा क्योंकि नहीं तो कॉपीराइट क्लेम आ सकता है यहाँ पे। और टीवी के सामने मोबाइल लेके जाने पे ऐसा टीवी में आता है ऊपर नीचे जो लाइन आप देख रहे हो ये उसी कारण से आ रहा है, और कोई बात नहीं है। यहाँ पे पिक्चर सही हो चुका है। यहाँ पे आपको रिंग मैग्नेट को सेट करना होगा सही से। रिंग मैग्नेट को जब आप निकाल रहे हो उसी टाइम आपको एक मार्कर से आप निशान दे के फिर निकाल सकते हो, ताकि बाद में प्रॉब्लम ना हो। नहीं तो उसको घुमा के सेट करना बहुत ही ज़्यादा टाइम मतलब लगता है यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं सेट कर लिया हूँ। यहाँ पे मैं ग्लू गन से यहाँ पे हॉट ग्लू यहाँ पे लगा लिया हूँ, ठीक है। हॉट ग्लू आपको ये नीचे वाला जो शीशा है वहाँ पे ना लग जाए, ये चीज़ ध्यान में रखना है। हॉट ग्लू के अलावा कोई दूसरा आपको ग्लू यहाँ पे ना लगाओ तो ही अच्छा है, क्योंकि बाद में आप हॉट ग्लू निकाल भी सकते हो, ठीक है।
अभी अभी ये फाइनल जो इमेज है आप देख सकते हो, ये पूरा ओके बन चुका है। ये मैं सुबह का पिक्चर है ये, ठीक है, सुबह रिकॉर्डिंग किया था ये वाला वीडियो। तो भी फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आज के इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आए तो फिर लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स के साथ। कोई सवाल या सुझाव हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। चैनल में नया हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you, thanks for watching, stay tune, stay creative, thank you.